नमस्कार आप सभी का न्यूज एडी इन इंडिया पर बहुत-बहुत स्वागत है मेरा नाम रोबेका लियाकत है और इस वक्त मेरे सामने संदेश खाली की दो पीड़ताएं मौजूद है ये पश्चिम मंगाल से दिल्ली आई है इसलिए क्योंकि राश्चिपती मोहदया से इनकी मुलाकात हो नी थी वो मुलाकात हो गई है और उन्होंने इन पीड़ताओं ने और बाकी तमाम जो संदेश खाली की विक्टिम्स है उन्होंने ये गोहार लगाई है कि हमें आज भी जबके शेक शाजा गिरफ्त में है महिला में ही बात करती है और इसलिए उनके साथ डॉक्टर पार्था विश्वास भी मौझूद है जो कि बंगाल के इन महिलाओं के लिए लगातार वो लड़ाई लड़ रहे हैं काम कर रहे हैं और स्टूडियो में हमारे साथ मौझूद है आप तीनों का बहुत-बहुत स्वागत है दोनों अपनी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं करना चाहती हैं और हम इसका पूरा संबान करते हैं एक से मैंने पूछा कि क्या कहकर पुकारना पसंद करोगी तो एक ने कहा कि मुझे आप रिया पुकारिए और एक ने कहा कि आप मुझे जुमपा पुकारिए तो सबसे पहले रिया शुक्रिया कि इतनी तकलीफ के बावजूद आप यहां पर आई है न्यूज एटीन इंडिया से बात करने के लिए मेरे सवाल थोड़े से कड़े होंगे दुबारा आपको परिशानी में लेकर जाएंगे उस पुराने आपके इतिहास में लेकिन मैं चाहती हूँ कि देश की जनता को पता चले के संदेश खाली में हुआ क्या आपके साथ क्या क्या हुआ और क्या आप कभी शेक्स शाजां से मिली उनके लोगों से मिली वो हाजरा या हजारा जिसका नाम है उनसे मुलाकात कभी आपकी हुई माई का मेरा जो मी लीस नी अचास कोरी जो मी लीस नी अचास कोरी शे धाने बार्व दिन टाइम छिलो धाने धान करते शे धाने ते जोलतु ले दिये छिलो अमाय है दोकान भांग इसशूर कोरे शे औमार बाबा के खोँम माध्द कोरे शे अमा केवों माध्द कोरे शेका कोरे शे मली संखना इनी एस बार्व मारद। बहुत समझ पाई हूँ, आपके पिता को बहुत मारते थे, आपकी जमीन, आपकी खेती जो है वो ये लोग चीन लेते थे, ये कौन लोग थे जो ये करते हैं? पुहाजरा, साजन शेक, उत्तम सद्दार, दीने उन्दू दास आचेन, आभार अर्नाईं, शेक शान जाए मॉंडल आछेन, आलो एने शाक्रेत रा आछेन, एर आरेकों आमादेर उपडे सबस्यमाई ट्वाच्चार कारें, किम बाजे भासाई क्वाथा पालें, आमादेर क जोधी ना जाए, आमादेर के तुले नीए जागाआ है, नीगे आमादेर पाठियो माद धरकड़ा खाए, अगर आप बता पाएं कि ये जो बोल रही है कि इनका ये बोलना है कि कि इनके जो husband है उसको भी जमीन चीन लेने के बाद इनका जो अपना जमीन है वो जमीन भी चीन ले गया है और जमीन चीनने के बाद इनको जवरदस्ती रात को बुलाते थे पार्टी ऑफिस में वो पिठा बनाने के लिए उसमें सिर्फ ये नहीं है संदेशकली की और भी बह लिए गया है एक दुकान था उस दोकान को भी पूरा वेंडलेस्ट कर दिया गया है इनको इतना मारा कि ये काफी महिना तक कि ये इनका तवियत खराब रहा है ये हॉस्पिरलेस भी रहे है और ये सिर्फ इनके साथ नहीं है हाला कि ये संदेश खाली को दिली में रिप्रेज रही है लेकिन हजारों महिला के साथ इस तरह का अत्ताचार म्रोंपे होता है इन्होंने तीन नाम लिए एक है सेग्षाजाहान दूसरा है उत्तम्ध शर्दार तीसरा है शिवु हाजरा ये सारे वहां पे बड़े बड़े बॉलिकल ड्यॉन हैं शेक शाजाहान तो वहाँ पे ब्लॉक प्रेसिडेंट भी है और पंचेत समीती का एक मतलब काफी बड़ा इंफ्लुएंशियल पॉलिटिकल परसोनेटी है आपकी कभी मुलाकात हुई शेक शाजाहान से किस से मुलाकात हुई यह कौन थे जो आपको बुलाते थे तो आप जब वो बुलाने के लिए आपको आते थे तो आपके हजबंड आपको रोकते नहीं थे अब बोल्त तो उना कि माद धर्कोत तब बोल बे की जै तूमी तू यह का भुक कर हूँ ना जो ये सेक्साजान सिभु आजरा का जो बाइक का बाहिनी है वहां पर वो शेक्साजान का अपने आर्मी ख़ड़ा कर लिया उसने तो वो लरके लोगों को भेज देता था इनके घर में ऐसे महिलाओ का घर में इनको ले जाने के लिए अब इनके जो पती है वो अगर इस पिर अपना है इनको अपर तु हके ला सिर्व इसको लोकर और ये ये कब से हो रहा है आपके साथ ये कब से हो रहा है लां है खेवले हों दिए भोले मननमादे भुटर समक्राइब। खेवले में भाब में भाब जेखेश्बून में फिललोर्ड भिखेश्बूने तीलों। और जाफन अफशाया कथा भुटर। शाजन से गेर बारी ते रेशन दुन नितिर कान दे ओखने एड़ी आशे, एड़ी रुपाये हामला है, जखन हामला है, शाजन से अधर आमाने एखाने शेकाने जखन भूरे बेराई, तो अखन आमरा सावस पाई जे, एई बार आमरा पोतिबात कोत्ते पार बो, जी यह 2012 से घटना हो रहा है, और इन्होंने जब पोलिस के पास यह कंप्रेन लेके गया, तो पोलिस सिधा उनको बोला कि जाके कंप्रोमाईज कर लो, सेख साजान सीवुहाजरा, इनसे कंप्रोमाईज कर लो, कि वही लोग तुमको बचाएंगे, जानि कि जो एक्विस्ट है, उनी के पास भेजा जा रहा है, जस्टिस के लिए, और जब यह जानवरी का, फस्ट रिक अप्दा जानवरी जब वीडी का उपर अक्रमन हुआ, और उस अक्रमन के बाद जब सेख साजान एपसकॉंडेट हो गया, भाग गया, तब यह लोग जाके इनको साहस मिला कि अब जाके हमें अपने विशय को बोलना है, तब ही से इनोंने और इनके साथ जैसे इतना जो पिरिताय है, यह सभी कटा हो कि इस विशय को सामने लाया, कि आंदुलन करेंगे और क्योंकि इनके जमीन अभी भी उनके पास है, और वो लेना एक बहुत बड़ा बात है, हमारे से ज आमार बड़े, आमार बड़े, आमी स्वंदेश खली ठाकी, आमार जोमी जोल जोमी केडे ने बहाएचे, माने नोना जोल तुले दे बहाएचे, जोमी ते गरो में धाने चास कुरे छिला, शे जोमी ते जोल तुले दिये छे, एबंग आमरा कोथा, आमरा हाते पाई धोरे किन्तु आमादेर कोधाशोनेनी उनी, आरू बोलचे ना ए जौल करकोट्ते हवे, आमादेर माचेरशीजन चले आच्छे, बोले आई भावे, नुनाजवाल ले आमादेर कोधाशोनेनी, उनी भाने नुनाजवाल तुले दिये छे, आम्रा मीटिंगे, उनी मीटिंगे, कि यह बोल रही है कि दलीत महिला है हम लोग हमें जबर दस्ती उठा के लिए कर जाते थी भोट का केंपेंड के लिए और महिलाओको केंपेंड के लिए ले जाके रात को 8-9 वाजे फिर इनको वापस भेजते थे जो इन्होंने काम किया है उसका भी जो सौ दिन का जो काम है इस तरह का जो काम है उस काम का जो पैसा है वो भी इनको नहीं मिलते थे। इनोंने हाथ पैर भी पक्रा था उनका कि वो जुट जमीन हम लोका है। उसुटके इनोंने जो इमक्रिकल्चलिल में जो दस बरा दिन और बचा है कि उस फसल को ये लोग काट के लेके आएंगे। तो उन्होंने बोला किने अभी फिशारी का टाइम एक फिसी कल्चर भेरी होता है वहाँ पे जहां पे मचली पालते हैं तो उस जमीन पे इन्होंने सॉल्ट वाटर अंदर करवा दिया ताकि उस जमीन का जो फाटलिटी है वो पुरा खतम हो जाए और उस जमीन पे वो लोग भेरी करते हैं फिशारी इस तरीका से इन्होंने हाथ पेर पकरके भी उनको रिकोष्ट किया कि आद दोस बरा दिन समय देदो हमारी जमीन है हम फसल को काटके उठाले वो भी समय इनको दिया नहीं गया और उसको जबरदस्ति जब्त कर लिया गया है तो ये कितने लोग हों होंगे अचे वनेक जोनाचे अमरा एक शूंगे अंदुलन गुरे चलां कि वा आमार शूंगे जारा एई घड़ना चीलो तारा अनेके याचे दोस जोनाचे और 2012 से कितने ये बता रही है कितनी महिलाएं हैं महिलाएं बहुत है माइक हाँ उनके साथ हजारों महिला है जिनके साथ इस तरह का जो पीरीता है जिनके साथ इस तरह का एक्ता सिटिस भुआ है और ये जब ठाने में जाते हैं इनोंने ये परसॉनली एक बार थाने में गया था है वह एलीगेशन से लेके तो इनके सामने उसने एलीगेशन को पॉस्हाइशन की तरे थिए आपकी अपलिकेशन पॉला गया था पॉलिस पुलिशेर काचे गया चिए दर्खास्त जमादीय चिए बल दर्खास्त जमाद बार परे उनी पोल लेन उटा पोडेन इए बल चे एर विचाज तो आमरा कोड़ बूना तुई शिवुधाजरा साजन शेकर काचेश्चा वरा एर विचार कोड़े आमरा एर माने भुक्तो भ पॉलिस का पास गये तो इनका अप्लिकेशन फार दिया गया इनको और ये बताया कि ये तुम सेक्सा जोना सिभू हाजरे के पास जाके सेटलमेंट कर लो हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे उनी का पास जाओ तुम तो इनको पता है कि वहाँ पे जाएंगे और उनके एगंस्ट पे ये क्योंकि एलिगेशन ये अप्लिकेशन दे रहा है पॉलिस के पास तो ये जाएंगे तो फिर ये पीटेंगे फिर इसके लिए उन्होंने गये न प्राप सेक्साजान का अपना नाम पे मार्केट, सेक्साजान फुटबल टूर्णामेंट इस तरह का वहाँ पे और आपना डाइनेस्टिय चलाते है जमीन इनी कहा है वो जो काम वहाँ पे करते हैं वहाँ पे भीगा मतलब द्यांब विखा को उपर जमीन चाहिए अपना फिशारी के लिए तो जमीन उसको था नहीं यह जो दलीत महिलावा दलीत जो परिवाहर है उनको जमीन है जो सी प्यम का टाइम में बरगा या पाट्टा में दिया था उसका क्या बरगा जमीन का लैंड रेकॉर्ट नहीं होता है और विखा जाजा गिरवतार हो गया है तो अब आप सुकून से हैं आपको कोई खौफ तो नहीं है आप कहारी है आपको डर है आपका एक चोटा बच्चा है उसको लेकर आप डर रहे हैं नहीं है जो लोग है उनका बच्चा जाग जाग आपको अपस आएगा एक नहीं है हजारो सेक्साजन है सेक्साजन को वहां पर अपने जो लोग है उनके जो जो पोलिटिकल पार्टिस जूर के रहते हैं उनमें से कहीं सेरा लीडर बोला सेक्साजन इस फ्रिडम फाइटर सेक्साजन तो बात्षा है तो सेक्साजन जब वापस आएगा तुमारे उस समय तुमारा मीडिया बंदू भी नहीं रहेंगे और नाहीं तुम्हें और कोई सपोर्ट करेगा तब तुमारा क्या होगा क्योंकि इन्होंने अंदलन किया इन्होंने इस बिशाय को बोला है इनके दो बच्चे है और अभी भी जब सेक्साजन का एरेस्ट हुआ है सेक्साजन का जो भाई है सेक्सिराजुद्दीन और दूसरा आलमगीर वह भी बड़े इंफ्लूंशियल लिडर्स है वह अभी भी देयर स्टिल रोमिंग फ्री वह अभी भी घूम रहा है तो राश्रपती जैसे इनकी क्या बातचीत हुए उन्होंने क्या आश्वासन दिय क्योंकि संदेशखाली बॉर्डर एरिया है संदेशखाली का जो जियोग्राफिकल लोकेशन है वो इस तरह है यह तीन नदी के अंदर नो आइलेंड है संदेशखाली का जो सुन्दरवन में आते है और यह नदी सिधा बेया बेंगल में जाके मिलते है और सिधा बेया बें कि शेक्षाजा गिरफ्तार हो गया है अब आपको कोई डर तो नहीं है कि शेक्षाजान धोरा बोलेशे किन्तो आमाने राक्टा भय आछे आम डा कुनो दिन माने रात रे घुम अते बारी ना अमा तेर बाडी ते गुंडा भाहिनी जाए आमा तेर के हुम की दयाए तो रा मीटिंगे जाश तो देर गौन धलाई देवो तो देर लाल बाती जाली अर शेक्षाजान धोरा बोलेशन धोरा बोलेशे कि आजव आधे पूलिस परे सुन कुण कमाने मने यह देहाए ना मधिर गेला आमा ते हिसा हाजाण आरो इश ही को फं़ बुहाजरा उत्तम सद्दरय काचे जेटक आँए नाम राश डाहन कुन आमरा रास्ष्ट्र भर अभी तक वहाँ पे खौप का परिस्थिती है पूरा टेरर है अभी भी पोलिस का पास जाने से पोलिस का कोई इनको सपोर्ट मिलता नहीं है और उनका वो जो मैं बता रहा था कि एक सेक्साजन चला गया हाजारों सेक्साजन है अभी तुम लोग का लाल बत्ती जला देंगे और तुम लोग को जब सेक्साजन एक वो वापस आएंगे उनका यह है कि सेक्साजन वापस आएंगे तब तुम लोग को कौन बचाएगा यह इनका कहना है कि मैं रात भर सो नहीं पाती क्योंकि गुंदा भाही नहीं कभी भी आ सकता है वापस इसलिए इनका माही नहीं पूरा खुल के आये थे और अपने जस्टिस के लिए वोकाल हुए थे तो लोकल पोलिस यहां पर सपोर्ट कर रहे हैं गाल पोलिस इस कंप्लिट्ट लिस्ट अस दा मूट स्पेक्टेटर दियार पूरा पोलिस सेटाब उन्होंने चेंज कर दिया आगी ममता बेलर जी खुद एक मैला है उन पर आपको भरोसा नहीं है? आपना शुरू किया और मीडिया का सामने कहीं बर गए तो इनका उपर ये आरोब लगाया कि ये संदेश खाले का ने इनको कहीं से रेंट पे किराये में लेके आके एक तरह का नैरेटी बनाने का कोशिश कर रहे है कुछ पॉलिटिकल और कुछ मीडिया भी साथ में जूरे हुए है जो संदेश खाले का चोटे घटना को बहुत बढ़ा करके दिखाया जा रहा है तो इनका एपिल है डारेक्ट एपिल है आपके थूप कि मामता बैनाज जी वो संदेश खाली में आए ये लोग घुम्टा हटा के उनसे बात करेंगे और अपने आधर काड़ अपने पैन काड़ अपने जमीन का दलिल सब दिखायेंगे क्योंकि एही लोग संदेश खाली के एही लोग 2011 में सीपियम को हटा के मामता बैनाज जी को भोड दिये थे तैकि उनको अपने जीवन जिन्देश का सुड़क्षम मिले तो आप क्या रही मामता बैनाज जी आए और आप से मुलाकात करें जैसा आप पर आरोप लग रहे हैं क्या आप वहाँ पर किरायदार है सैंता आप डिदी आशुक दिदी जाखन कथटा बोले चें तो दीदी संदेश काली आशुक आप दिदी के सबकेश आम दे जाब डागोमेंच चा छे आम रह सबकेश वे से इनके साथ इस्तरीके का अत्याचार हो रहा था ता पुलिस साथ में नहीं थी लेकिन इतना आतंग के कोई कुछ कर ही नहीं पाया ना अचानक कैसे फिर वो ताकत में नहीं अचानक के लिए शाजनक के बारी दे एडी सिबी आया छे उपर जयकोन हामला होए तो जयकोन साजनक के अधरा भये गालो एकाने शेकाने स्वांदेश काले मां देई उने छीलें तो एर बारी और बारी लुके लुके बाराद छेलें आपनी साजनक के बेर कोरे दिए तो वन ले अउन और आ को सुन भेने नहां जाखन वीडिया जाए आखन पूलिश पॉटक्षं में दिया शाजनक के अन्नों जगाई शोरिए राहे न इनका ये बोलना है कि जो बात्षा है जो खुले आम घुमते थे बाइक को पर स्टैंड करते थे ऐसे जो बात्षा है जब एडी को उपर हमला हुआ और वो भाग गए और आपने जो गुंडे है उनको इडी को उपर एटक करने के लिए छोर दिये और इडी को उपर एटक हुआ और वो भग के चले गए और पोलिस उसको सेब पैसे दिया भागने के लिए फिर इन्होंने बोला, पोलिस को बोला कि आप ऐसे कीजिये कि आप भढ जाइए क्योंकि हमारे साथ जो ज़़िस, हमारे साथ जो किया पॉलिश को एपिल किया पॉलिटिकल जो वहां पे लीडर से उनको भी एपिल किया पॉलिटिकल डिविडेंट के कारण कोई सेख साजन को हिम्मत नहीं हो कि सेख साजन के इस बात को पूछे लेकिन आप जो है आप वहां से आई हैं हिम्मत करके दिल्ली राश्पती से आपकी मुलाकात हुई हैं और आप कह रही हैं कि दीदी आपसे एक बार मिल ले ताकि आप जो हैं गूंगड खोल के उनको बता देंगे अपना चेहरा और आपके साथ क्या-क्या जुल्म हुआ है औ वहां शराप पिया करते हैं पार्टी के कारे़करता और ये उनके लिए वहां पर एक किस्म की मिठाई होती है वो बनाया करती थी खूब मारा जाता था खूब इनका तिरसकार किया जाता था आपने सुना खुद अपनी जुबानी वो कहानी बता रही है फिलाल तो हम यही कह सकते हैं कि ममता बेनर जी जो खुद एक महिला है पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री है उनको जरूर संदेश खाली जाना चाहिए एक महिला होने के नाते इनके दर्द को जरूर सुनना चाह झाल झाल